हेलो आज हमारा topic है सपने सपने सभी को आते हैं यह पिस सपने कुछ सपने अच्छ होते हैं और कुछ सपने हमें परशा honesty हैं लेकिन सपने आते क्यूं है? सपने क्या है? उसके बारे में आज हम बात करींगे psychology कहती है कि व्यक्ति की जो इच्छा वो real life में पूरी नहीं कर सकता वो सारी इच्छा उसके sub-conscience mind में चली जाती है और जब व्यक्ति सोता है तो वो सारी इच्छा सपने के ज़गे बहार आती है और वो सपने में कुछ समय तक वो सारी इच्छा पूरी हुते होए देखता है और वो अच्छा फिल करता है सपने में व्यक्ति का mind तो active होता है लेकिन उसकी body active नहीं होती अगर कोई व्यक्ति नाचने का सपना देखता है तो उसमें सिर्फ उसका mind active है उसका body active नहीं है, कभी-कभी उसकी आखे हिलती है, लेकिन वो सिर्फ उसके mind में ही active होता है और सपने हमेसा 95% तो हम भूल जाते हैं, कुछी सपने ऐसे होते हैं, जो हमें याद रेते हैं इसा कहा गया है, कि हमारे life का जो भी experience है, life में हम जो भी देखते हैं, सुनते हैं, वही हमारे सपने में आता है बड़े-बड़े साइंटिसों को उसका experiment का solution उसे सपने में मिला है तो सपने के बारे में कहीं सारे research किये गए हैं उस सपने ऐसे होते हैं, जो आपकी मनोदसा बताते हैं जैसे कोई व्यक्ती अगर जंगल में अकेले घुमने का सपना देखता है या तो कि सड़क पर अकेले चलने का सपना देखता है तो उसका मतलब है व्यक्ती लाइफ में अकेला पन मेस्दूस करता है रिल लैफ में वो बहुत अकेला है अगर कोई विक्ती उच्छाय से गिरने का सपना देखता है तो वो विक्ती इंजहटी में है वो किसी बात की चिंदा कर रहा है तो इस तरह से सपने में विक्ती की मनुदसा का पता चलता है सपने अच्छे हो या बुरे हो हम उसको कंट्रोल नहीं कर सकते हैं वो हमें आते ही है और सपने के बारे में सबकी रिसर्च भी अलग-अलग है तो आज के लिए बस इतना ही अगर वीडियो पसंद आया है तो प्लीज लाइक, सेब और सब्सक्रेब तो मैं चैनल थेंक यू पर वर्चिंग, बबाई